किसान भाइयों, आज की वीडियो में बात करेंगे धान में दूसरा उर्वरक हमको कब देना चाहिए जिससे अच्छा उत्पादन भी मिले, पौधे की ग्रोथ भी अच्छी हो और विकास भी पौधे का अच्छा हो, जिससे जो है पौधा मजबूत रहे, अच्छे से चले और उससे जो है हमको उत्पादन भी अधिक मिल सके। जो सही समय होता है इस बात को हमको बहुत अधिक ध्यान रखना चाहिए, ख़ासतौर से दूसरा उर्वरक जब हमको देना रहता है। इस वीडियो में जो हम बात कर रहे हैं वो दानेदार उर्वरकों को जो देते हैं उन्हीं उर्वरकों के बारे में बात करेंगे। जो स्प्रे करने वाली उर्वरकें हैं उसके बारे में नहीं बात करेंगे। यदि आप स्प्रे करने वाले उर्वरकों के भी बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट में बताइए, हम उस पर भी एक अलग से वीडियो बना करके आपको जानकारी दे देंगे। दोस्तों, दूसरा खाद पहली खाद की तरह दूसरा खाद भी उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि पहली खाद, क्योंकि पहली खाद जब हम देते हैं तो कल्ले नए निकलते हुए हैं, जड़ों का विकास होता है, पौधे का टेलरिंग और ग्रोथ हो, होती है। तो इस समय हम पहली उर्वरक देते हैं जिससे कल्ले अधिक से अधिक निकलें। लेकिन वहीं पर जो दूसरी उर्वरक हमको देने का समय होता है वो प्रायः अंतिम उर्वरक हम कह सकते हैं कि हमको धान में देनी रहती है। दूसरी उर्वरक हमको सही समय पर बिल्कुल देना चाहिए। यदि हम थोड़ा पहले दे देते हैं तो उससे भी हमारा नुकसान होता है, क्योंकि उसके बाद काफ़ी लंबा पीरियड निकल जाता है जब पकने की अवधि होती है और बीच में काफ़ी लंबा गैपिंग हो जाता है, जिससे उर्वरक बीच में ही उनका तत्व ख़त्म हो जाता है, उनका असर ख़त्म हो जाता है और बाद तक उनका काम नहीं दिखा पाती हैं, अपना असर नहीं दिखा पाती हैं। और यदि हम ज़्यादा लेट करते हैं तो क्या होता है कि जब उनमें बालियाँ निकलने की अवस्था होती है, गबोर्ड की अवस्था होती है, दाने भरने और पकने की अवस्था होती है, तब तक पौधा लास्ट तक भी काफ़ी हरा भरा रहता है, जिसके कारण वो लेट पकता है और कभी-कभी जो है हाइट ऐसे समय पर बढ़-, बढ़ती है जब पौधे को थोड़ा मजबूत होना चाहिए, तो जिससे फसल गिर भी जाती है और उत्पादन कम हो जाता है। तो यदि हमको अच्छा उत्पादन लेना है, अच्छी ग्रोथ भी पौधा करे, मजबूत भी रहे और विकास भी अच्छे से करे, तो इसके लिए हमको दूसरा उर्वरक सही समय का ध्यान रखकर ही करना चाहिए। तो ये सही समय कौन सा है और कितनी कितनी डोज हमको कौन सी उर्वरक की देनी चाहिए, जिसके बारे में यहाँ पर हम बात कर रहे हैं। तो आपको बता दें दोस्तों, जो धान की वैरायटियाँ होती हैं वो अलग-अलग पकने की अवधि होती हैं। एक कुछ वैरायटी होती हैं जो 90 से 100 दिन पर पककर तैयार होती हैं, तो कुछ ऐसी वैरायटी होती हैं जो 100 से 110 दिन से 120 दिन का समय लेती हैं। कुछ वैरायटियाँ 125 से 135 दिन में पककर तैयार होती हैं, तो कुछ वैरायटियाँ 135 दिन के ऊपर का भी समय लेती हैं। ये रोपाई के बाद की अवधि की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे। तो इनमें जो है उर्वरक की मात्रा भी अलग-अलग हो जाती है, क्योंकि 90 दिन और 135 दिन में काफ़ी अधिक अंतर होता है, तो हम सेम डोज में उर्वरक भी नहीं दे सकते हैं। यानी उर्वरक हमको अलग-अलग वैरायटियों के लिए अलग-अलग डोज रखनी पड़ेगी, जिससे जो है पौधे को काफ़ी अच्छा फ़ायदा होगा। यदि कम अवधि वाले में हम ज़्यादा डोज दे देंगे तो पौधे को नुकसान हो सकता है और ज़्यादा अवधि वाले में हम कम डोज देंगे तो पौधे में आवश्यक पोषक तत्वों की पूर्ति भी सही तरीके से नहीं हो पाएगी। इस समय जो हम दूसरा उर्वरक दे रहे हैं यानी लास्ट उर्वरक दे रहे हैं, इसमें कौन-कौन सी उर्वरकों को हमें शामिल करना है ये बहुत मायने रखता है। दूसरे उर्वरक में हमको यूरिया और साथ में पोटास मिलाकर देना है। पोटास मिलाकर देने से पौधा मजबूत होगा, पौधा खड़ा रहेगा, जो हवाएं आज चलती हैं तो उसमें गिरने की संभावना कम हो जाती है और जब उसमें गबोड़ की अवस्था आती है तो बालियां जब निकलेंगी तो थोड़ी लंबी मजबूत निकलेंगी, दाने का भराव भी अच्छे से होगा और दाना चमकदार होगा, वजन दाना होगा, जिससे उत्पादन हमको अच्छा मिलेगा। तो इसलिए लास्ट जो दूसरा उर्वरक हमको देना है उसमें यूरिया के साथ में पोटास मिलाकर देना है, जिससे हमको बढ़िया उत्पादन मिले और फसल गिरने की संभावना जो खतरा होता है वो भी कम हो जाए। तो कौन सा उर्वरक हमको कितनी मात्रा में देना चाहिए और किस वैरायटी पर किस समय देना चाहिए, ये भी आपको हम डिटेल से बता देते हैं। देखिए दोस्तों, 90 से 100 दिन में जो पक्कर धान तैयार होती है उसमें आपको 30 से 35 दिन पर लास्ट उर्वरक यानी दूसरा उर्वरक दे देना है, जिसमें यूरिया 40 किलोग्राम और पोटास 10 किलोग्राम रखनी है, क्योंकि इसमें इतनी ज़्यादा टेलरिंग नहीं होता है और सामान्य रूप से अधिक अवधि वाले से इसका उत्पादन भी कम होता है, तो यूरिया और पोटास की मात्रा भी आपको कम रखनी है। 110 से 120 दिन में जो पक्कर तैयार होती है उसमें 40 से 45 दिन पर हमको दूसरा डोज उर्वरक का दे देना है और इसमें 45 किलोग्राम यूरिया और 15 किलोग्राम तक पोटास आप दे सकते हैं। तीसरी जो अवधि है वो 125 से 135 दिन में जो पक्कर धान तैयार होती है उसमें 45 से 50 दिन पर हमको इन उर्वरकों को देना है, जिसमें यूरिया की मात्रा 50 किलोग्राम और पोटास की मात्रा 15 किलोग्राम रखनी है। इसके बाद जो लास्ट अवधि आती है 135 दिन के ऊपर की अवधि के समय में आपको जो लास्ट उर्वरक देनी है वो 55 से 60 दिन पर देनी है, जिसमें 50 किलोग्राम जो है यूरिया देनी है और 15 किलोग्राम पोटास देनी है। लेकिन ये जो बहुत लंबी अवधि वाली उर्वरक फसल है इसमें आपको उर्वरक की मात्रा थोड़ी सी बीच में भी दे देनी है, यानी जब 30 से 35 दिन का समय हो उस समय आपको 30 किलोग्राम यूरिया और साथ में फास्फोरस मिला करके दे देना है, जिससे पौधे का इसमें टेलरिंग का और कल्लों का फुटाव का थोड़ा लंबा समय होता है, तो आपको ये डोज भी बीच में पूर्ति करनी है। तो दोस्तों इस तरीके से यदि आप लास्ट यानी दूसरा उर्वरक अपने धान की फसल में देते हैं तो निश्चित ही उत्पादन अच्छा मिलेगा, पौधे की ग्रोथ भी अच्छी होगी, विकास भी अच्छा होगा और आपका धान भी काफ़ी बढ़िया मार्केट में बिकने वाला भी तैयार होगा। धन्यवाद।